हेलो एवरीवन, इस ड्रामा के नेक्स्ट पार्ट में आप सभी का स्वागत है। इसकी स्टार्टिंग सबसे पहले इन सभी लेडीज़ से होती है जो कि न्यू ईयर के सेलिब्रेशन के लिए चेयर्स करती हैं और सभी के साथ अच्छे से बिहेव करती हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि ये सभी इस बात के लिए परेशान थी कि आखिर हाउजिया का क्या हाल हो रहा होगा। और हम बात करें तो क्राउन प्रिंस किसी को भी हाउजिया से मिलने नहीं देते, स्पेशली लेवी और इन सारी लेडीज़ को जो कि बाहर आकर बिजनेस कर रही हैं। इसके बाद यहाँ पर हम स्टूपिड एन को देखते हैं जो कि के पीछे बैठे उनकी सारी बातें सुन रहे थे और इसके बाद अपनी सारी वाइफ से विनती करते हैं कि प्लीज़ प्लीज़ मेरे साथ चलो, प्लीज़ मेरी बात मानो, तुम लोग जो भी पनिशमेंट दोगे मैं तैयार हूँ। इसके बाद उनकी सारी वाइफ उनके पास जाती हैं और उनसे कहती हैं कि ठीक है, जो तुम हमारे साथ करते थे अब वही तुम्हारे साथ करेंगे। आफ्टर that उनके कंधों पर कॉइन रख देती हैं और कहती हैं कि चलो सीधे खड़े हो। इसके बाद वो कॉइन नीचे गिर जाते हैं और वो कहती हैं कि देखा, मतलब तुम्हारा फिगर अच्छा नहीं है। इसके बाद उनकी कमर चेक करती हैं जो कि वो हमेशा अपनी वाइफ के साथ करते थे और कहती हैं कि देखो तुम कितने ज़्यादा चबी हो, तो कम खाया करो और हमारे पास कम आया करो। इसके बाद वो वहाँ से चली जाती हैं और कहती हैं कि तुम स्टूपिड हो, स्टूपिड ही रहोगे, हम तुम्हारे पास कभी नहीं आने वाले, सपनों में भी नहीं। इसके बाद लीवे को जैसे तैसे परमिशन मिल जाती है और आफ्टर that हाउजिया से मिलती है। यहाँ पर जैसे ही वो हाउजिया से मिलती है कुछ टाइम स्पेंड ही करती है, इतने में ही कबाब में हड्डी क्राउन प्रिंस आ जाते हैं और वो लीवे को यहाँ से जाने के लिए बोलते हैं। आफ्टर that वो इस बात पर हाउजिया से गुस्सा होते हैं कि आखिर तुमने आखिर तुम उस लड़की से मिली कैसे। तभी हाउजिया कहती है कि माय लॉर्ड, दरअसल वो मुझसे सिर्फ और सिर्फ मिलने आई थी, हमारा ऐसा कोई प्लान नहीं है। इसके बाद लीवे सभी को बताती है कि हाउजिया की हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, क्राउन प्रिंस उसे बहुत ही बुरी तरीके से ट्रीट करते हैं जबकि वो प्रेग्नेंट है। इसके बाद ये सभी डिसाइड करते हैं कि वो हाउजिया के भागने में हेल्प करेंगे। आफ्टर that यहाँ पर इंजंग भी उनकी हेल्प करता है और कहता है कि तुम चिंता मत करो, मुझसे जो भी होगा मैं करूँगा और प्लीज़ अपने आप को मुसीबत में मत डालना। इसके बाद हाउजा की मामा से लेने के लिए आती हैं और इसके बाद कैरेज में बैठकर दोनों जाने लगते हैं। तभी हाउजा की मामा से रास्ते में एक सलाह देती हैं और कहती हैं कि हाउजिया, तुम्हें पता है ना कि तुम्हारे यहाँ से जाने के बाद हमारी ज़िंदगी बद से बदतर होने वाली है, प्लीज़ लौट जाओ। मुझे पता है कि तुम ये सब नहीं चाहती पर प्लीज़ लौट जाओ, हमारे लिए लौट जाओ, बिकॉज़ अगर तुम हमारे साथ गई तो हमारा बिजनेस चौपट हो जाएगा बिकॉज़ क्राउन प्रिंस हमें जीने नहीं देंगे। इसके बाद हाओजिया को बहुत ही बुरा लगता है कि उसकी मॉम भी नहीं चाहती कि अपनी बेटी की हेल्प करें। इसके बाद हाओजिया कहती है कि शायद इस दुनिया में मेरा कोई भी नहीं है। आफ्टर दैट वो लौट जाती है। यहाँ पर ली वेई और उन सभी को काफ़ी बुरा लगता है कि हाओजिया की मॉम ने भी उसकी हेल्प नहीं की, जबकि ली वेई ने इतना बड़ा रिस्क लेकर उसकी हेल्प की थी। हम हाओजिया को देखते हैं फॉर दैट वो एक बेबी गर्ल को बर्थ देती है और ये सुनते ही क्राउन प्रिंस अचानक से गायब हो जाते हैं और उस बेबी गर्ल को देखने के लिए भी नहीं आते। और उस टाइम फांगरू हाओजिया के पास रहती है। इसके बाद हाओजिया को हम देखते हैं जो कि अपनी बेबी को देखना भी नहीं चाहती थी और कहती है कि देखो कितनी मुश्किलें झेल कर इसको बर्थ दिया है, लेकिन इसके डैड इसे देखने भी नहीं आए, वो कितना टेरिबल पर्सन है। यहाँ पर हम देखते हैं कि यिंगुआन और ली वेई उसके पैलेस के बाहर ही उसका वेट कर रही हैं और ये बात सुनकर काफ़ी रिलीफ होती है कि हाओजिया ने बेबी को बर्थ दे दिया है। उसके बाद फांगरू सेकंड प्रिंस इस बारे में बात करती है कि आपको अपनी बेबी को एक बार तो देखना चाहिए। तभी यहाँ पर सेकंड प्रिंस देखने से बिल्कुल मना कर देते हैं और कहते हैं कि अनफॉर्चुनेटली वो बॉय नहीं है, इसलिए मेरा उसमें कोई भी इंटरेस्ट नहीं है, और हाँ किसी और अनमेरिड वुमेन को जल्दी ढूंढो ताकि मैं उससे शादी कर सकूँ।
तभी फांगरू इस बात से काफ़ी ज़्यादा परेशान होती है कि इस टेरिबल पर्सन से आखिर उसने शादी की कैसे। आफ्टर that अपने पैलेस में आती है। यहाँ पर उसे पता चलता है कि दरअसल इतने सालों से उसे वो प्रेग्नेंट इसलिए नहीं हो पाई बिकॉज़ सेकंड प्रिंस उसकी टीम में कुछ ऐसी दवाई मिलाकर उसे दे देते थे कि वजह से वो कभी भी बेबी बेयर नहीं कर पाई। इसकी वजह से वो एकदम समझ जाती है कि आगे सेकंड प्रिंस उसे क्या चाहते हैं। वो बस ये चाहते हैं कि एक प्रिंसेस होते हुए वो उसका यूज़ करें, इसके अलावा कुछ भी नहीं। इसके बाद फांगरू समझ जाती है कि इस जैसा टेरिबल पर्सन इस पूरी दुनिया में कहीं भी नहीं हो सकता। इसे ना ही अपनी वाइफ की चिंता है, ना ही अपनी बेबी की और ना ही किसी और चीज़ की। इसे बस चिंता है सिर्फ और सिर्फ अपने क्राउन प्रिंस की कुर्सी से। ली वेई, युआनिंग और शुआन क्वीन की परमिशन लेकर फाइनली हाओजिया से मिलने के लिए आती हैं बिकॉज क्राउन प्रिंस तो उन्हें मिलने नहीं देंगे। तभी हाओजिया काफ़ी सज धज कर उनके सामने आती है और उन सभी को ज़ोर करती है कि मैं एकदम ठीक हूँ। आफ्टर ऑल क्राउन प्रिंस ने उसे फोर्स किया था। इसके बाद क्राउन प्रिंस हाओजिया को हमेशा के लिए अंडरग्राउंड कर देते हैं और उसे कभी भी बाहर आने के लिए ना बोलते हैं। यहाँ पर हाओजिया आज तो बहुत ही ज़्यादा गुस्से में थी। इसके बाद वो क्राउन प्रिंस को भला बुरा सुनाती है और कहती है तुम्हें क्या लगता है तुम मुझे हमेशा यहाँ पर बंद कर कर रख पाओगे? बिल्कुल नहीं, मैं तुम्हारी इस कैद से आज़ाद हो जाऊंगी बिकॉज तुम एकदम घटिया इंसान हो। इसके बाद हाओजिया का गला पकड़ लेते हैं और इस बार हाओजिया चुप नहीं रहती और इसके बाद वो बहुत ज़ोर से उसका गला पकड़ते हैं और उसे छोड़ देते हैं और कहते हैं कि तुम ज़िंदगी भर यहीं पर रहोगी और यहीं पर मरोगी, देखता हूँ कि आखिर तुम बाहर कैसे जाती हो। हम देखते हैं कि हाओजिया सुसाइड करने की कोशिश करती है और पास वाले पूल में कूद जाती है। तभी यहाँ पर ली वेई उसे बचाने के लिए गार्ड के रोकते हुए भी अंदर घुस जाती है और इसके बाद वो हाओजिया को उस पूल से बाहर निकाल लेती है। हाओजिया की डेथ नहीं होती, दरअसल वो बच जाती है। लेकिन सुप्रीम डॉक्टर को लाने के लिए यहाँ पर ली वेई और शुआन जाते हैं। यहाँ पर जो सुप्रीम डॉक्टर हैं वो दरअसल किंग की देखभाल कर रहे थे, बट बट फिफ्थ प्रिंस उन्हें जैसे तैसे वहाँ से ले आते हैं और उसके बाद वो हाओजिया के लिए परेशान थे, बट सेकंड प्रिंस उन सुप्रीम डॉक्टर को अंदर जाने नहीं देते बिकॉज वो नहीं चाहते कि हाओजिया जिंदा रहे। इसके बाद यहाँ पर इंजंग आता है और क्राउन प्रिंस के गर्दन पर तलवार रखकर कहता है कि तुम उसे जाने दोगे या नहीं, बिकॉज मैं तुम्हें मारने में दो मिनट नहीं लूंगा। इसके बाद क्राउन प्रिंस कुछ भी नहीं कर पाते और इसके बाद उन डॉक्टर को अलाउ कर दिया जाता है। यहाँ पर वो हाओजिया का चेकअप करते हैं और कहते हैं कि ये दरअसल खतरे से बाहर है, बट ये जीना ही नहीं चाहती। इसके बाद फांगरू हाओजिया से कहती है कि प्लीज़ हाओजिया तुम मर नहीं सकती, आखिर अपनी बेबी के लिए वापस आ जाओ, तुम्हें पता भी है कि आखिर उसकी ज़िंदगी कैसी रहेगी अगर तुम उसके साथ नहीं रहोगी। इसके बाद फाइनली हाओजिया को होश आ जाता है। आफ्टर दैट लीवे हाओजिया से बात करती है और कहती है कि तुम चिंता मत करो, हम तुम्हें यहाँ से बाहर निकालेंगे, मैं कुछ भी करूँगी बस तुम्हें यहाँ से बाहर ले जाऊँगी, ओके। तभी हाओजिया कहती है कि मैं तुम्हारी और हेल्प नहीं ले सकती लीवी, मुझे पता है कि तुमने मेरे लिए क्या किया है और उसके बाद क्राउन प्रिंस तुम्हारा क्या क्या कर सकते हैं, प्लीज़ मेरे पीछे मत आओ, बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है। तभी यहाँ पर लीवी कहती है कि हम दोनों सिस्टर्स हैं, फ्रेंड्स नहीं हैं, इसलिए जो भी होगा मैं तुम्हारे लिए करूँगी। अब दैट हम फिफ्थ प्रिंस को देखते हैं जिन्हें रूल ब्रेक करने के लिए मतलब जो सुप्रीम डॉक्टर हैं उन्हें बिना इजाज़त के ले जाने की पनिशमेंट मिलती है। आफ्टर दैट पनिशमेंट लेने के बाद वो सीधा शुआन के पास जाता है। तभी शुआन कहती है तुम ठीक तो हो ना? तो ये फिफ्थ प्रिंस टफ रहने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि हाँ तुम्हें लगता है कि तुम्हारे हस्बैंड को कुछ हुआ होगा, मैं एकदम ठीक हूँ, बिल्कुल तुम्हारी तरह। और इसके बाद लीवे इंजंग की मॉम से बात करती है और इंजंग की मॉम सीधा क्वीन से बात करती हैं। आफ्टर दैट क्वीन से स्टूपिड एन भी मिलने के लिए जाता है बिकॉज वो भी चाहता है कि हाओजिया से रिलीज़ हो जाए। इसके बाद क्वीन इस बात की परमिशन दे देती हैं कि हाओजिया को रिलीज़ हो जाना चाहिए।
इसके बाद हाउजा को फाइनली परमिशन मिल जाती है कि वो, कि वो क्राउन प्रिंस से अलग रह सकती है और उनसे डिवोर्स ले सकती है। इसके बाद हाउजा की ज़िंदगी फाइनली अब आज़ाद होने वाली थी। यहाँ पर क्राउन प्रिंस उसे कुछ भी अपने साथ ले जाने नहीं देते और कहते कि सब कुछ मुझे वापस कर दो। तभी हाउजा उनकी सारे दिए हुए गिफ्ट जो कुछ भी उसके पास था सब कुछ वापस कर देते हैं। यहाँ पर क्राउन प्रिंस कहते हैं कि ये कपड़े भी मेरे दिए हुए हैं। इसके बाद हाओ जिया उनके सारे कपड़े भी उन्हें वापस कर देती है। इतने में ही फांगरू आ जाती है और कहती है कि हाओ जिया तुम कपड़े पहन के जा सकती हो, ये मेरी तरफ से तुम्हारे लिए गिफ्ट है। और हाँ मिस्टर क्राउन प्रिंस, अगर आपको कुछ दिक्कत है तो मुझसे बात कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर फांगरू उनसे बात करती है और कहती है कि मुझे पता है कि आपने मेरे साथ क्या किया है, क्या वो टी, मुझे सब कुछ पता है। और हाँ, आज के बाद मेरे डैड तुम्हारी कभी भी हेल्प नहीं करेंगे बिकॉज मेरे ही बलबूते पर तुम क्राउन प्रिंस हो, और अगर मेरे डैड तुम्हारी हेल्प नहीं करेंगे तो तुम कुछ भी नहीं हो। इसके बाद फांगरू कहती है कि आज से हम दोनों एक दूसरे को हेट करना स्टार्ट करते हैं, सो बेस्ट ऑफ लक। इसके बाद हम सभी को देखते हैं रेस्टोरेंट में हाउजिया को इन्वाइट करती हैं और कहती हैं कि तुम चिंता मत करो, हम सभी तुम्हारे साथ हैं और हम सभी एक फैमिली की तरह हैं, तो एक साथ मिलकर रहेंगे। यहाँ पर हाउजिया इस बात से बहुत ज़्यादा प्लीज़ होती है कि उसने सिर्फ और सिर्फ एक ही अच्छा काम किया कि उसने इतने अच्छे दोस्त बनाए। उसके बाद लीवे इंजंग की मॉम से मिलने के लिए जाती है। यहाँ पर इंजंग की मॉम उसे बताती हैं कि आखिर उन्होंने इंजंग को बचपन से अच्छा ट्रीट क्यों नहीं किया। वो बताती हैं कि जब वो बहुत ही तो छोटी थी तब इंजंग को उन्होंने बर्थ दिया था और तब उनमें इतनी समझ नहीं थी कि वो इंजंग को अच्छे से ट्रीट कर सकें। उन्हें इंजंग एक बोझ की तरह लगता था। बाद उनकी मेंटल स्टेट एकदम खराब हो गई थी। इंजंग भी ये सारी बातें सुन लेता है कि उसकी मॉम की ज़िंदगी भी अच्छी नहीं थी। इसके बाद अपनी मॉम से बात करता है और फाइनली इन दोनों में जो रिलेशन है वो अच्छा होने लगता है। और उसके बाद एक और नई प्रॉब्लम आ जाती है। इंजंग को पता चलता है कि नकली नोट पब्लिश हो रहे हैं और पता नहीं कि आखिर इन्हें मार्केट में ला कौन रहा है। कहीं ना कहीं इसका इशारा सेकंड प्रिंस की तरफ था बिकॉज रेवेन्यू डिपार्टमेंट में सारा हक उनका है, तो वही ये घोटाला कर सकते हैं। लेकिन कोई सबूत ना होने के बाद क्राउन प्रिंस को कोई भी सज़ा नहीं दी जाती और आखिर वो क्राउन प्रिंस हैं तो उन्हें इन चीज़ों के लिए माइंड भी नहीं किया जाता। के बाद इंजंग कहता है कि वो इस मैटर में इन्वॉल्व होगा। यहाँ पर हम इंजंग को देखते हैं जिसके मास्टर उस बात के लिए मना करते हैं कि तुम इस चीज़ में इंटरफेयर ना करो बिकॉज क्राउन प्रिंस कुछ भी कर सकते हैं। तभी इंजंग इस बात के लिए तैयार था, वो कोई भी प्रॉब्लम बेयर करने के लिए तैयार है। आफ्टर दैट वो उस बंदे को भी ढूंढ लेते हैं जिसने कि ये सारे नकली नोट पब्लिश किए हैं और वो सारा काम सेकंड प्रिंस का ही था, पर वो अनफॉर्चुनेटली भाग जाता है। और उसके बाद एक के बाद एक के बाद एक प्रॉब्लम महल में आना स्टार्ट हो जाती है। यहाँ पर हम फिफ्थ प्रिंस को देखते हैं जिन्हें गलती के दौरान उन्हें पहले से निकाल दिया जाता है और उसके बाद फिफ्थ प्रिंस इसमें कुछ भी नहीं कर पाते बिकॉज वो इंजन को प्रोटेक्ट करना चाहते थे। इंजन को बचाने के चक्कर में फिफ्थ प्रिंस अपनी पोजीशन खो देते हैं। यहाँ पर शुआन भी उनके लिए काफी ज़्यादा परेशान होती है। तो इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पर खत्म हो जाता है। Thank you so much guys for watching.